साथियों मुंबई और महराष्ट के लोगों की सादगी और सुने मुझे हमेशा अभीभूत कर देता है चुनाओ प्रचार के दोरान महराष्ट मैं यहां के अनेक शेहरों में गया आप लोगों से समवाद किया मुंबई मैं तो जो रात में सभा हुई थी उसकी चर्चा कई दिनों तक चली थी इस नह के लिए इस आफिरवाद के लिए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ बनते बिगड़ते मौसम के बीच आज भी आप अपना समय निकाल कर इतनी बड़ी तादाज में आकर के इस कारकम की शुभा बढ़ाई यह आपके मिजाज की पहचान है और आपके सपनों का संकेद भी है साथियों मैं रशिया में था तब भी मुझे मुंबे का हाल मिल रहा था मैं कल सुभई ही वहां से लोटा और फिर शाम को बैंगलूरू चला गया बैंगलूरू में राद भर इसरों के अपने विज्ञानिक साथियों के साथ रहा उन्होंने जो होंसला दिखाया है उसे देख करके मैं बहुत प्रभावी थी अपने लक्ष के लिए कैसे दिन रात एक कर दिया जाता है कैसे विप्रीत से विप्रीत परिस्थिती में भी बड़ी से बड़ी चनौती में भी पूरी तनमयता के साथ कैसे अपने लक्ष को प्राप्त किया जाता है ये इसरों के हमारे विज्ञानिकों हमारे इंजिनियोरों से हम सब सिख सकते हैं भाई और भहनों हमारे सांस्त्र एक प्रकार से ज्ञान का भंडार है भरतोहरी ने कहा था प्राभ्यते न खलू विग्न भहेन निचै प्रारभ्य विग्न भहीता विरमंति मध्या विग्ने ही पुनह पुनरपी प्रतियंत्य माना है प्रारप्त मुत्य मुगुणा न परित्य जन्ति याने किसी भी लक्ष को प्राप्त करने के लिए प्रियास करने वाले तीन तरह के लोग होते हैं सबसे नीचले पाइदान पर वो लोग होते हैं जो रुकावटों के दर्स से कभी काम की शुरुवाती नहीं करते हैं इसके बाद मद्यस्तर के और मद्यस्तर पर कुछ लोग ऐसे होते हैं जो काम तो शुरु कर देते हैं लेकिन पहली रुकावट आते ही नौ दो ग्यारा हो जाते हैं भाग जाते हैं इन दोनों तरह के लोगों से अलग सबसे उंचे स्तर पर वो लोग पहुंचते हैं जो लगातार रुकावट के बावजूद बड़ी से बड़ी चुनोतियों के बावजूद निरंतर प्रयास करते हैं और अपने लक्ष को प्राप्त करके ही दम लेते हैं साथ्यों इसरों और उसके साथ काम करने वाले लोग यह तीसरी प्रभृत्ति वाले लोग है कि जब तक लक्ष प्राप्त नहीं हो जाता वो न रुकते हैं न ठकते हैं न बैढ़ते हैं अब मिशन चंद्रयान में एक रुकावट आज हमने देखी हैं लेकिन इसरों के वैगानिक कि तब तक नहीं रुकेंगे जब तक मंजिल पर नहीं पहुंच जाते है चांद पर पहुंचने का सपना पूरा हो करके रहेगा और साथियों हमें ये भी याद रखना है कि चंद्रयान के साथ भेजा गया और्बिटर अभी वहीं है चंद्रमा की परिक्रमा कर रहा है कि ये भी एक आइतिहासिक उपलब्दी है कि मैंने मुंबई के लोगों की स्पिरीट के बारे में बहुत सुना है देखा है अनुभव किया है आज इस्तरों के लोगों के स्पिरीट देखी और समझी तो मुझे जरूरी लगा कि आप से भी उन बातों को जरा शैर करो